interview में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है रसायन। पूछा भी जाता है क्वेश्चंस की रसायन क्या होते हैं, रसायन किस तरीके से वर्क करता है, क्या बेनिफिट है इसका सेवन करने का, क्या फ़ायदा है, इस तरीके के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो रसायन के बारे में पढ़ेंगे। तो रसायन, इसका वर्णन जो है चरक चिकित्सा में है। चरक का जो चिकित्सा स्थान है उसमें चैप्टर फर्स्ट जो है उस रसायन चिकित्सा, वहाँ पे चार पाद या फिर उपाध्याय हैं, ठीक है, उपाध्याय, उसमें क्या है रसायन का पूरा डिस्क्रिप्शन है, पूरा वर्णन किया गया है। जैसे कि पहला जो पाद है वो क्या है, अभयाम्लकीय। अभयाम्लकीय, इसे याद रखने का जो चारों रसायन चिकित्सा जो है उसके जो चार उपाध्याय या फिर उपाध्याय या फिर पाद हैं वो कौन से हैं, याद रखने का जो कोड है वो क्या है, आपका, ए पी के ए, आपका। ए से क्या होता है, अभयाम्लकीय, पी से प्राणकामीय, के से करप्रचितीय और ए से आयुर्वेद समुत्थानीय। आपका अभयाम्लकीय, प्राणकामीय, करप्रचितीय और आयुर्वेद समुत्थानीय, ये चारों जो है ये नाम है रसायन चिकित्सा, जो कि चरक चिकित्सा फर्स्ट चैप्टर है, उसके जो सब चैप्टर्स हैं चार हैं, कौन कौन से, आपका यानी ए से अभयाम्लकीय, पी से प्राणकामीय, के से करप्रचितीय और ए से आयुर्वेद समुत्थानीय। ठीक है, तो इस इन चारों चैप्टर्स में क्या है, रसायन का पूरा डिस्क्रिप्शन बताया गया है कि रसायन क्या होता है और डिफरेंट डिफरेंट जो रसायन है, जैसे ब्रह्म रसायन, मेध्य रसायन, शिलाजतु रसायन, पिप्पली वर्धमान रसायन, द्रोणी प्रावेशिक रसायन, तो ये ऐसे ही जितने भी रसायन है उनका इन चारों चैप्टर में क्या है चरक चिकित्सा में बताया गया, उनके बारे में डिस्क्राइब किया गया है। तो रसायन क्या होता है, तो रसायन की कई सारी डेफिनेशंस हैं। जैसे शारंगधर संहिता में रसायन की डेफिनेशन क्या बताई गई है, रसायनम चा तजज्ञेयम यज्जरा व्याधि विनाशनम, यानी कि जो क्या है जरा और व्याधि का विनाश करता है। जरा यानी कि बुढ़ापा और व्याधि यानी कि बीमारी, तो जो जरा और व्याधि का विनाश करता है उसे क्या है रसायन कहते हैं। यानी कि जो बुढ़ापे को आने से रोकता है और बीमारी को होने से रोकता है उसे क्या कहते हैं, मतलब जिसका सेवन करने से बुढ़ापा जो है वो जल्दी नहीं आता है और दूसरा क्या बीमारी नहीं होती है, तो उसे क्या है रसायन कहा जाता है। या चरक संहिता में जो है वो क्या है, चरक चिकित्सा एक में क्या बताई गई डेफिनेशन, स्वस्थस्य ऊर्जस्करम यत तद वृश्यम तद रसायनम, यानी कि स्वस्थस्य ऊर्जस्करम क्या है, मतलब जो स्वस्थ का वर्धन करने वाला होता है, स्वास्थ्य को क्या बढ़ाता है या स्वास्थ्य के लिए हितकर होता है, उसे क्या रसायन कहा जाता है।
तो स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की जो क्या रक्षा करता है या जो हेल्पफुल होता है हेल्दी बॉडी को मेंटेन करने में, उसे क्या rasayan कहते हैं। rasayan के गुण क्या बताए गए हैं? दीर्घम आयु, स्मृति मेधा, आरोग्यम तरुणम वयः, प्रभा वर्ण स्वर औदर्य, देह इंद्रिय बलम परम, वाक सिद्धि प्रणति कांति लभते न रसायनात्, लाभोपायो ही शस्तानाम रसादीनाम रसायनम। यानी कि जिसका सेवन करने से क्या होता है, दीर्घ आयु की प्राप्ति होती है, जो मेमोरी है वो बढ़ती है, है ना, चीज़ों को रिकॉल करने की जो पावर है वो रहती है, ठीक है। लंबे समय तक क्या इंसान जो है वो यंग एज जो है उसे एंजॉय करता है। जो बॉडी का लश्चर है, जो स्किन का लश्चर है वो क्या है, मेंटेन रहता है। वाणी मतलब जो बोलने की जो पावर है और जो इंद्रियों की जो शक्ति है, यानी कि सभी सेंसरी ऑर्गन्स जो है वो प्रॉपरली वर्क करती हैं। जैसे आंखों का काम है देखना, तो उनकी क्या है प्रॉपर जो आई साइट है वो मेंटेन रहती है। कानों से क्या हियरिंग पावर जो है वो मेंटेन रहती है। तो जो भी सेंसरी ऑर्गन्स है, पांच जो इंद्रियां बताई गई हैं, चक्षु है, घ्राण है, नासा है, कर्ण है, तो ये सबके जो अपने अपने काम हैं वो क्या है, ये प्रॉपरली करती हैं, ठीक है। तो उसे ही क्या कहते हैं, rasayan कहा गया है, ठीक है। कि यानी जिसका सेवन करने से ओवरऑल पूरी बॉडी जो है वो हेल्दी रहती है। बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स जो हैं वो उन सभी का क्या है, जो उनका नॉर्मल फंक्शन है, जो फिजियोलॉजिकल फंक्शन है बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन का, उन फंक्शंस को क्या है मेंटेन करने का, उन्हें इन्हांस करने का या उन फंक्शंस को प्रमोट करने का काम कौन करता है, rasayan करता है, ठीक है। यही क्या है, rasayan की इंपॉर्टेंस भी है। जैसे क्वेश्चन ये बने, rasayan के गुण क्या होते हैं, rasayan की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है, rasayan क्यों जरूरी है, क्यों सेवन करना चाहिए, कई तरीके से एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है। rasayan की इंपॉर्टेंस क्या है, या rasayan का सेवन क्यों करना चाहिए, या rasayan सेवन करने के क्या बेनिफिट है, rasayan खाने का मतलब इतना जो प्रमोट किया जा रहा है कि खाना चाहिए, वो क्यों खाना चाहिए, या कोई स्पेसिफिक कह दें chyawanprash खाने के क्या फायदे हैं, ठीक है। तो rasayan के क्या यही क्वेश्चन पूछे जाने के कई सारे तरीके हैं, एक ही क्वेश्चन कई कई तरीके से पूछा जा सकता है, आंसर उसका क्या है यही होता है, ठीक है। कि rasayan का सेवन करने से क्या होता है, जो आयु जो है उसकी वृद्धि होती है, मतलब क्या लाइफ लॉन्गिविटी बढ़ती है, लाइफ की जो लॉन्गिविटी है वो इंक्रीज करती है, जो मेमोरी है, ठीक है, जो रिकॉल करने की पावर है, चीज़ों को रिटेन करने की, ठीक है, वो पावर बढ़ती है। लंबे समय तक क्या है यूथफुलनेस रहती है। यूथफुलनेस का मतलब क्या, एनर्जेटिक रहता है इंसान, है ना। जो काम एक एज के बाद नहीं कर पाते, एनर्जी रहती है। यंग एज और ओल्ड एज में क्या डिफरेंस होता है कि यंग एज में हम बहुत सारे काम है, चलना फिरना, घूमना, ट्रैवल करना या कुछ भी जो काम है वो कर सकते हैं। ओल्ड एज में इन सब चीज़ों का क्या रिस्ट्रिक्शंस जाता है, तो इंसान क्या एनर्जेटिक रहता है, यूथफुलनेस रहती है उसमें, स्किन का जो लस्चर है, जो उसका कलर है वो क्या है, प्रॉपर मेंटेन रहता है। जो भी हमारे सेंसरी ऑर्गन्स हैं, जैसे आँख है, नाक है, कान है, ये इन सब के जो अपने फिजियोलॉजिकल फंक्शन है वो क्या ये अपना प्रॉपरली वर्क करती हैं, इनके जो फिजियोलॉजिकल फंक्शन है वो मेंटेन रहते हैं। इन फंक्शन को क्या प्रमोट करने का काम करता है। वाक सिद्धि प्रणति कांति है, यानी कि मतलब जो बोलने की जो पावर है, जो क्षमता है, उसे क्या है मेंटेन करता है, प्रॉपर वॉइस मेंटेन करना। तो ये सारे काम जो होते हैं ये क्या है, रसायन करता है। इसीलिए क्या है, रसायन का सेवन जो है वो इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट होता है। हर व्यक्ति को अपने दैनिक जीवन में क्या है, रसायन का सेवन करना चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, या नेक्स्ट क्या है, रसायन के भेद। तो रसायन के क्या है, दो भेद होते हैं प्रयोग विधि से, मतलब किस तरीके से हम रसायन का सेवन करने वाले हैं। तो प्रयोग विधि से रसायन के क्या है, दो भेद होते हैं। कौन कौन से, कूटी प्रावेशिक और वातात्पिक। कूटी प्रावेशिक और वातात्पिक। तो कूटी प्रावेशिक का मतलब क्या होता है कि एक क्या है, त्रिस्तर वाली क्या है, कुटी बनाई जाती है, यानी एक कमरे के अंदर दूसरा कमरा, दूसरे कमरे के अंदर तीसरा कमरा, ठीक है। तो ये क्या होता है, मतलब मनुष्य क्या एक कुटी में प्रवेश करके फिर इस रसायन का सेवन करता है और फिर उसके बाद क्या क्रमशः क्या एक एक हफ्ते का टाइम देके वो एक पहले फर्स्ट कमरे में, फिर सेकंड कमरे में, फिर थर्ड कमरे में जाता है, फिर इसी तरीके से सेकंड कमरे में आता है और फिर क्या वापस फर्स्ट कमरे में आता है और फिर बाहर निकलता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, कूटी प्रावेशिक होता है कि एक स्पेसिफिक मेथड, जब जब क्या है, सिंपल भाषा में अगर बोले तो जब क्या एक स्पेसिफिक और रेस्ट्रिक्टेड वे में रसायन का प्रयोग किया जाता है और जो क्या है daily day to day work करते हुए नहीं किया जा सकता है, उसे क्या बोलते हैं, कूटी प्रावेशिक बोलते हैं, ठीक है। जब एक स्पेशलाइज्ड मैनर में रसायन का सेवन कराया जाता है जिसे करते समय हम लोग अपनी जो day to day life activities है उनको नहीं कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए एक स्पेशल तरीके का जो घर है उसका फॉर्मेशन किया जाता है और जहां इंसान को क्या है टाइम के साथ, मतलब ये फर्स्ट कमरे से सेकंड कमरे में एक हफ्ते के बाद, फिर सेकंड से थर्ड कमरे में एक हफ्ते के बाद भेजा जाता है और फिर थर्ड कमरे से फिर सेकंड कमरे में वापस लेके आते हैं एक हफ्ते का, तो फिर फर्स्ट कमरे में। तो इस तरीके से इस विधि से जो रसायन का सेवन करते हैं उसे क्या है, कूटी प्रावेशिक कहते हैं। जबकि वातात्पिक रसायन क्या होता है, जो डे टू डे लाइफ की एक्टिविटीज को करते हुए जो साथ में रसायन का सेवन किया जाता है उसे क्या बोलते हैं, वातात्पिक कहते हैं। तो अपनी day to day life activities को बिना हैम्पर किए, बिना उनमें कोई चेंज किए जिन रसायन का सेवन हम लोग करते हैं वो क्या होता है, वातात्पिक रसायन होता है।
ठीक है, जैसे क्या chyawanprash खाते हैं, या पिपली वर्धमान rasayan है, या शिलाजतु rasayan है। ठीक है, तो क्या है कि हम लोग डे टू डे लाइफ में मतलब अपनी एक्टिविटीज जो हमारे नॉर्मल वर्क है उनको भी कर रहे हैं और उसके साथ में क्या है rasayan का सेवन कर रहे हैं, तो वो क्या है वातात्पिक rasayan. फिर नेक्स्ट है rasayan का एक और क्लासिफिकेशन होता है, वो क्या है, rasayan के तीन प्रकार बताए गए हैं, काम्य, नैमित्तिक और आजस्रिक। काम्य, काम्य, नैमित्तिक और आजस्रिक। तो काम्य क्या होता है, जब स्वस्थ व्यक्ति, कोई हेल्दी व्यक्ति है, उसमें क्या है व्यवस्थापन के लिए, प्रभा, वर्ण और मेधा को बढ़ाने के लिए rasayan का सेवन किया जाता है, तो उसे क्या है काम्य rasayan कहते हैं। तो स्वस्थ व्यक्ति में व्यवस्थापन, प्रभा, वर्ण और मेधा को बढ़ाने के लिए जब rasayan का सेवन कराया जाता है तो उसे क्या बोलते हैं, काम्य rasayan कहते हैं। ठीक है, यानी कि कोई हेल्दी इंसान है वो क्या है, जब या तो क्या है अपनी एज जो है उसको प्रमोट करने के लिए, व्यवस्थापन के लिए, ठीक है, प्रभा यानी कि जो बॉडी की जो लश्चर या जो एक ऑरा है उसको प्रमोट करने के लिए, और वर्ण को और मेधा को बढ़ाने के लिए rasayan का सेवन करता है तो उसे क्या काम्य rasayan कहते हैं। इसके फर्दर तीन क्लासिफिकेशन है काम्य rasayan के, प्राण काम्य, श्री काम्य और मेधा काम्य। प्राण काम्य, श्री काम्य, मेधा काम्य। इतना इंटरनल नहीं पूछते हैं, मैं बस आपको इन जनरल एक बताने के लिए बता रही हूँ कि बाद में कहीं से आप लोग पढ़ो फिर कोई ये नहीं पढ़ाया था, इसलिए नॉर्मली क्या है, सबसे पहला क्लासिफिकेशन क्या होता है, वातात्मिक और कुटी प्रावेशिक। दूसरा क्लासिफिकेशन जो है वो क्या है, काम्य, नैमित्तिक और आजस्रिक। तो काम्य में क्या होता है, स्वस्थ व्यक्ति में व्यवस्थापन, प्रभा, वर्ण और मेधा को बढ़ाने हेतु जो rasayan का सेवन किया जाता है उसे काम्य rasayan कहते हैं। नेक्स्ट है नैमित्तिक। तो नैमित्तिक rasayan क्या होता है, किसी व्याधि को नष्ट करने हेतु जिस rasayan का सेवन किया जाता है उसे क्या कहते हैं, नैमित्तिक rasayan. जब हम लोग निमित्त क्या होता है, निमित्त का मतलब कारण होता है ना, तो जब किसी व्याधि को नष्ट करने के लिए हम किसी rasayan का सेवन करते हैं तो उसे क्या नैमित्तिक rasayan कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल क्या है, प्रमेह में क्या है, शिलाजतु rasayan का सेवन करना। तो प्रमेह क्या एक बीमारी है, व्याधि है, और उसे नष्ट करने के लिए, उसे खत्म करने के लिए हम क्या rasayan का सेवन कर रहे हैं, तो कौन सा शिलाजतु rasayan खा रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, नैमित्तिक rasayan है। ठीक है, नैमित्तिक rasayan. फिर नेक्स्ट है, थर्ड है आजस्रिक।
आजस्रिक। तो आजस्रिक रसायन क्या होता है? धातु पुष्टि और ओज वर्धन के लिए जिस रसायन का सेवन किया जाता है, मतलब धातुओं की पुष्टि करने के लिए, धातुओं की पुष्टि और ओज की वृद्धि हेतु जिस रसायन का सेवन किया जाता है उसे क्या है? आजस्रिक रसायन कहते हैं। धातु की पुष्टि और ओज वृद्धि हेतु जिस रसायन का सेवन किया जाता है उसे आजस्रिक रसायन कहते हैं। एग्जाम्पल क्या है? जैसे आमलकी रसायन। एग्जाम्पल क्या है? आमलकी रसायन। ठीक है, तो रसायन के तीन प्रकार कौन से हैं? काम्य, नैमित्तिक और आजस्रिक। स्वस्थ व्यक्ति में वयस्थापन, प्रभा, वर्ण और मेधा को बढ़ाने के लिए जो रसायन का सेवन करते हैं वो काम्य रसायन कहलाता है। किसी व्याधि को नष्ट करने हेतु जिस रसायन का सेवन किया जाता है वो नैमित्तिक रसायन कहलाता है। धातु पुष्टि और ओजो वर्धन हेतु जिस रसायन का सेवन किया जाता है वो आजस्रिक रसायन कहलाता है। ठीक है, एग्जाम्पल क्या है आजस्रिक का? ओम आमलकी रसायन। ठीक है, अब एक नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि रसायन और वाजीकरण में से दोनों में से ज्यादा अच्छा कौन है? रसायन का सेवन ज्यादा अच्छा होता है वाजीकरण का सेवन? तो रसायन और वाजीकरण इन दोनों में क्या है, रसायन का प्रयोग उत्तम माना जाता है। यानी कि रसायन और वाजीकरण में अगर पूछा जाए तो रसायन जो है वो ज्यादा बेनिफिशियल होता है हेल्थ के लिए। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि रसायन के प्रयोग से क्या होता है, शरीर में सात्विक गुणों की वृद्धि होती है। तीन प्रकार के मन बताए गए ना, सात्विक, राजस और तामस। तो रसायन का सेवन करने से मनुष्य के शरीर में क्या होता है, सात्विक गुणों की वृद्धि होती है। जबकि वाजीकरण का सेवन करने से क्या होता है, राजस गुणों की वृद्धि होती है। ठीक है, तो रसायन का सेवन करने से शरीर में क्या सात्विक गुणों की वृद्धि होती है, जबकि वाजीकरण के प्रयोग से क्या होता है, राजस गुणों की वृद्धि होती है। तो इस वजह से रसायन और वाजीकरण इन दोनों में क्या है, रसायन का प्रयोग जो है वो उत्तम माना जाता है। ठीक है, अब रसायन सेवन के योग्य और अयोग्य बताए गए, जैसे कि कौन अयोग्य, सात पुरुष बताए गए जिन्हें रसायन का सेवन नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर भी एक बार मैं बोल देती हूँ कि रसायन सेवन के अयोग्य क्या सात पुरुष बताए गए हैं। कौन कौन से? अनात्मवान, आलसी, दरिद्र, प्रमादी, व्यसनी, पापकृद और भैषज अपमानी।
ठीक है, अब rasayan सेवन का नियम क्या है? तो rasayan का सेवन करने से पहले पूरे शरीर का संशोधन कराना बहुत ज़रूरी होता है। rasayan का सेवन करने से पहले शरीर का संशोधन कराना क्या है, ज़रूरी होता है। अगर बिना संशोधन कराए rasayan का सेवन करेंगे तो पूरा जो बेनिफिट है, rasayan के जो गुण हैं, जो बॉडी में जो उसका पॉजिटिव इफेक्ट है या जो उसका उसकी वजह से जो डेवलप ग्रोथ होनी थी या जो अच्छी चीज़ें चेंजेस आने थे बॉडी में, वो क्या है, पूरा असर नहीं हो पाएगा। तो rasayan का सेवन शुरू करने से पहले पूरी तरीके से बॉडी बॉडी की संशुद्धि या संशोधन हो जाना क्या बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है, अब इसमें कुछ मैं rasayan के नाम बता देती हूँ तो वो आप लोग नोट कर लो। जैसे चार पांच rasayan योग या इस तरीके से पूछते हैं। chyawanprash rasayan, chyawanprash rasayan, पिप्पली rasayan, ब्रह्म rasayan, वर्धमान पिप्पली rasayan, chyawanprash rasayan, मेध rasayan, पिप्पली rasayan, वर्धमान पिप्पली rasayan, त्रिफला rasayan, त्रिफला rasayan, शिलाजतु rasayan, त्रिफला rasayan, शिलाजतु rasayan, नागबला rasayan, त्रिफला rasayan, शिलाजतु rasayan, नागबला rasayan. ठीक है, और एक क्या है, आचार rasayan. ये क्या है, चर, आचार्य चरक का अवदान है, यानी इसका डिस्क्रिप्शन या इसका वर्णन केवल क्या आचार्य चरक ने किया है। और आचार्य चरक ने इसे क्या है, श्रेष्ठ rasayan भी बोला है। ठीक है, होता क्या है ये आचार rasayan, ये क्या है, मानसिक rasayan है। ठीक है, मानसिक rasayan है, इसका मतलब क्या है कि इसमें बिना किसी औषध का प्रयोग किया, इसमें rasayan औषध का प्रयोग नहीं होता है। जैसे बाकी सब में शिलाजतु rasayan है, त्रिफला rasayan है या chyawanprash rasayan है, इसमें क्या हम लोग औषध का सेवन कर रहे हैं। जबकि आचार rasayan में क्या है, ये मानसिक rasayan है और इसमें क्या है, कोई rasayan औषध का प्रयोग नहीं होता है। बिना किसी rasayan औषध का प्रयोग किए सिर्फ क्या सदाचार और सद्व्रत का पालन करने से शरीर पर और मन पे क्या होता है, rasayan के समान प्रभाव पड़ता है।
कहने का मतलब ये है कि अभी जो मैंने गुण बताए थे या इंपॉर्टेंस बताई थी रसायन की, कि आयु मतलब लाइफ की लॉन्गिविटी बढ़ती है, सेंसरी ऑर्गन्स प्रॉपरली वर्क करते रहते हैं, बॉडी की इम्यूनिटी इंक्रीज करती है, है ना, जो बाकी सारे रहते हैं स्किन का लस्चर वगैरह ठीक रहता है, वही सारे गुण, वही सारे जो हेल्थ बेनिफिट्स हैं वो क्या है, बिना रसायन औषध का प्रयोग किए केवल क्या सदाचार और सद्व्रत का पालन करने से भी क्या है शरीर में देखने को मिलते हैं। तो ऐसे रसायन को क्या बोलते हैं? आचार रसायन। ठीक है, यानी मानसिक रसायन है, और मानसिक रसायन यानी इन मानसिक क्रियाओं का प्रयोग करके बिना किसी रसायन औषध का सेवन करे बिना भी जो हेल्थ बेनिफिट्स और औषध रसायन से मिलते हैं, वही क्या है, बिना रसायन औषध का प्रयोग किए वही सारे हेल्थ बेनिफिट्स जब मिलते हैं सदाचार और सद्व्रत का पालन करने से, तो उसे क्या बोलते हैं? आचार रसायन बोलते हैं। आचार रसायन में द्रव्य कितने होते हैं? दो। कौन कौन से? क्षीर और घृत। तो आचार रसायन में द्रव्य कितने होते हैं? दो होते हैं। क्षीर होता है मतलब इसमें क्षीर का सेवन कर सकते हैं और घृत का सेवन कर सकते हैं। और औषध द्रव्य कितने होते हैं आचार रसायन में? जीरो। तो आचार रसायन में औषध द्रव्य कितने होते हैं? जीरो होते हैं। जबकि द्रव्य कितने होते हैं? दो होते हैं, क्षीर और घृत। तो आचार रसायन में शामिल द्रव्य दो, क्षीर और घृत, और आचार रसायन में शामिल औषध द्रव्य जीरो। औषध द्रव्य कितने हैं? जीरो। अब नेक्स्ट है एक और इंपॉर्टेंट होता है मेध्य रसायन। तो मेध्य रसायन क्या होता है? मंडूक पर्ण्या स्वरसः प्रयोज्या क्षीरेण यष्टि मधुकस्य चूर्णम रसो गुड़ाश्च गुड़ुच्यास्तु समूल पुष्पया कल्का प्रयोज्य खलु शंख पुष्पया। इसका मतलब क्या है? चार रसा, चार जो है वो चीजें हैं, कौन कौन सी? मंडूक पर्णी का स्वरस, गुड़ुची का स्वरस, मधुयष्टि चूर्ण और शंखपुष्पी मूल पुष्प का कल्क। शंखपुष्पी मूल जो है, शंखपुष्पी मूल पुष्प का कल्क, ये क्या है? मेध्य रसायन कहलाते हैं। तो मंडूक पर्णी स्वरस जो है उसे क्या मधु से दिया जाता है, मधु के साथ उसका सेवन करते हैं। मंडूक पर्णी स्वरस का सेवन करते हैं मधु के साथ। गुड़ची के स्वरस का सेवन करते हैं मधु से। तो मंडूक पर्णी स्वरस और गुड़ची स्वरस का सेवन किससे करते हैं? मधु से। मधुयष्टि चूर्ण का सेवन किससे करते हैं? दूध से। मधुयष्टि चूर्ण का सेवन दूध से।
शंखपुष्पी मूल पुष्प का सेवन करते हैं दूध से, मतलब शंखपुष्पी मूल पुष्प कल्क जो होता है, शंखपुष्पी मूल का कल्क, उसका सेवन दूध से। दो का क्या है, मधु से हो रहा है सेवन, दो का दूध से। मंडूक पर्णी स्वरस, गुड़ची स्वरस का सेवन मधु से है, और मधुयष्टि चूर्ण और शंखपुष्पी मूल कल्क का सेवन किससे है, दूध से। तो ये क्या होता है, मेध्य rasayan होता है। और इसमें भी मेध्य rasayan में वैसे तो ये चारों ही क्या है, मेध्य rasayan नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये क्या है, ब्रेन टॉनिक का काम करते हैं, या ब्रेन की जो पावर है, मेमोरी है, ठीक है, उन सबको बढ़ाने के लिए क्या होता है, नर्वस सिस्टम बेसिकली ये क्या है, नर्वस सिस्टम पे इफेक्ट करते हैं, और नर्वस सिस्टम का जो हेल्थ है उसको क्या है, प्रमोट करते हैं जो मेध्य rasayan है।
ताला लगा के चाबी फेंक देंगे अंदर।
जो मेध्य rasayan है वो क्या करते हैं, जो नर्वस सिस्टम है उस पर एक्ट करके उसकी जो प्रॉपर फंक्शनिंग है उसको क्या इन्हेंस करते हैं। और इसमें भी क्या है, जो शंख पुष्पी है वो क्या है, श्रेष्ठ मेध्य rasayan है। मेध्य rasayan में भी श्रेष्ठ मेध्य rasayan कौन सा है, शंख पुष्पी। शंख पुष्पी जो है वो श्रेष्ठ मेध्य rasayan है, ठीक है। तो ये क्या है, rasayan के बारे में पूरा ओवरऑल था। अब नेक्स्ट टाइम से अब मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ गया होगा, कभी भी कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप लोग फिर वो आंसर कर लोगे कि कैसे rasayan काम करता है। ये क्या बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करते हैं rasayan जो है बॉडी पे वर्क ऑफ एक्शन या मोड ऑफ एक्शन क्या होता है, rasayan जो होते हैं वो क्या होता है, बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करते हैं, ठीक है। एंटीऑक्सीडेंट्स क्या होते हैं, जो ये क्या करते हैं बॉडी में जाके सेल का क्या है, रीजनरेशन का काम करते हैं, रिपेयर का काम करते हैं, ग्रोथ कराते हैं सेल की, ठीक है। इम्यूनिटी जो है उसको इन्हांस करने का काम करते हैं, ठीक है। डॉक्टर चित्रलेखा मैम आपके फ़ोन का कैमरा ऑन है, तो ये सारे काम क्या है, rasayan कराता है, इसीलिए क्या ये इंपॉर्टेंट होता है। और जो ये आयुर्वेद का जो प्रयोजन है, स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम चाहिए, दोनों की ही क्या है पूर्ति करता है। यानी ये क्या है, स्वस्थ ऊर्जस्कर भी है, हेल्थी इंसान को क्या है हेल्थी मेंटेन करने में हेल्प कर रहा है, और जो व्याधि है उसका भी नाश करता है। तो आज की क्लास यहीं तक है। अभी किसी का कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ ले, फिर उसके बाद mock interview शुरू करते हैं।